हेलो दोस्तों दोस्तों आज 8 फरवरी 2023 है और आज बहुत ही बड़ा फैसला आने वाला है जेकेएसएसबी के JKPSI और जेई का जो एग्ज़ाम एपटेक कंपनी ने कंडक्ट किया है, उससे रिलेटेड आज Jammu and Kashmir high court जो है अपना फैसला सुना रही है। इस केस से रिलेटेड जो भी नई अपडेट्स हैं, लेटेस्ट अपडेट्स हैं, मैं आपके साथ इस वीडियो में शेयर कर रहा हूं। आप सभी को पता ही होगा कि आ, फाइनल हियरिंग जो कि आज यानी एट्थ फरवरी 2023 को हो रही है। लेटेस्ट अपडेट के मुताबिक जो ये हियरिंग है, बताया ये जा रहा है कि ये थ्री एम के आसपास होगी, यानी इस केस की सुनवाई जो है वो तीन बजे के आसपास हो रही है। इसके अलावा एक और इम्पोर्टेंट है वो है आ, सुप्रीम कोर्ट के इंस्ट्रक्शन। जैसा आप जानते हैं कि इस केस से रिलेटेड सुप्रीम कोर्ट में भी पिटीशन जो है वो फाइल की गई थी, तो सुप्रीम कोर्ट का जो ऑर्डर आया है वो भी मैं आपके साथ इस वीडियो में शेयर करने वाला हूँ। लेकिन दोस्तों इससे पहले मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहूँगा, क्या ये वक्त अब नहीं आया है कि जम्मू कश्मीर के जो नौजवान हैं उनको इकट्ठे होके करप्शन के ख़िलाफ़ आवाज़ उठानी चाहिए? किसी भी हाल में करप्शन को एक्सेप्ट नहीं करना चाहिए, किसी भी हाल में करप्शन को टॉलरेट नहीं करना चाहिए। अगर एक परसेंट भी करप्शन होता है तो ये उस कैंडिडेट के साथ नाइंसाफ़ी होगी जो कि रात दिन मेहनत करके अपने खून पसीने की मेहनत से कमाए हुए पैसे इस एग्ज़ाम के ऊपर खर्च करके अगर वो एग्ज़ाम की तैयारी कर रहा है और बाद में कोई पैसे देकर, रिश्वत देकर, घूस देकर करप्शन से उसकी जगह ले लेता है, तो क्या ये उसके साथ बहुत बड़ी नाइंसाफ़ी नहीं होगी? तो हमें चाहिए कि हम करप्शन को किसी भी हाल में टॉलरेट ना करें, बर्दाश्त ना करें। हमें जम्मू कश्मीर करप्शन फ्री मिलना चाहिए। और अगर गवर्नमेंट सही में करप्शन को ख़त्म करना चाहती है वो तो क्यों नहीं कर सकती? अगर हम रीसेंट लैंड इंक्रोचमेंट की बात करें तो गवर्नमेंट ने किस तरह सिर्फ एक हफ्ते के अंदर अंदर पूरे जम्मू कश्मीर में बिल्डोर बुलडोजर्स भेजे और लैंड इविक्शन करने की जो मुहिम है उसको इतने जंगी पैमाने पे उसने तेज़ किया। और आप देख रहे हैं कि जम्मू कश्मीर के हर घर के सामने आपको बुलडोज़र नज़र आ रहा है। तो इसी तरह जो ये रिश्वत चोर है, जो ये करप्शन करने वाले हैं, क्या इनको पकड़ा नहीं जा सकता? ये कौन सी बड़ी बात है जब पूरी जम्मू कश्मीर में बुलडोज़र ड्राइव चलाई जा सकती है तो इन करप्शन करने वालों को, इन स्कैमस्टर्स को क्यों नहीं पकड़ा जा सकता है? तो अब हम बात करेंगे आगे सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर की। तो यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट की तरफ से एक ऑर्डर जो है वो Jammu and Kashmir high court को भेजा गया है और उसमें ये कहा गया है कि जो Jammu and Kashmir high court है वो अपने एविडेंसेस पर, जो उसने अभी तक एविडेंस देखे हैं इन केसेस से रिलेटेड, उस केस को स्टडी करे उन एविडेंसेस पर और अपनी तरफ से जो उसको फैसला लगता है as per law, as per evidences, तो इन एविडेंसेस की बिना पर, इस केस की बिना पर वो अपना फैसला सुनाए इस केस से रिलेटेड। तो इसके बाद देखते हैं क्या कुछ निकल के आता है। वेट करेंगे हम आज Jammu and Kashmir high court के फैसले का और उसके बाद देखते हैं कि विंकल शर्मा और जो अदर्स हैं वो आगे क्या करेंगे। तो फ़िलहाल के लिए यही थी अपडेट JKPSI के आज कोर्ट फैसले से रिलेटेड। तो जो ही हियरिंग होगी और हियरिंग के बाद जो भी फैसला लिया जाएगा वो हम आपके साथ शेयर करेंगे। तो फ़िलहाल मिलते हैं आपसे एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।